नमस्कार दोस्तों, Reeducation I A S academy पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, यदि आप I T I कर चुके हैं और आप अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो आपके लिए एक सुनहरा मौका है। Nuclear Power Corporation of India Limited की एक शाखा जो कि राजस्थान में है, रावतभाटा परमाणु संयंत्र, वहां से एक सौ सात अप्रेंटिस की सीटें निकाली गई हैं और यदि आप इच्छुक हैं आपको तो ये फॉर्म ज़रूर भरना चाहिए। ठीक है, फॉर्म भरने की अगर डेट देखें हम तो फॉर्म भरना शुरू हुआ है पच्चीस अगस्त से। ठीक है, पच्चीस अगस्त से फॉर्म भरना शुरू हो गया है। तेरह सितंबर तक ये फॉर्म भरा जाएगा और फॉर्म भरने के बाद जो प्रिंट आउट निकलेगा उसको पते तक पहुंचने पर, जो निर्धारित पता है वहां पे पहुंचने का जो लास्ट डेट है वो सत्ताईस सितंबर है। मतलब इस डेट तक वो जो प्रिंट आउट है और उसके साथ जो अन्य दस्तावेज लगेंगे उसको सत्ताईस सितंबर तक निर्धारित पते पर पहुंच जाना चाहिए। ठीक है, ये तीन महत्वपूर्ण इसमें डेट है। अब देखते हैं कि किस किस ट्रेड में कितनी कितनी वैकेंसी इसमें दी गई हैं। तो यदि हम बात करें फिटर की, तो फिटर में कुल तीस सीटों पर चयन होगा। ठीक है, फिटर के लिए कुल तीस सीटें निर्धारित है। टर्नर की चार सीटें हैं, मशीनिस्ट की चार सीटें हैं, इलेक्ट्रीशियन की तीस सीटें हैं, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की तीस सीटें हैं, वेल्डर की चार हैं और कंप्यूटर ऑपरेटर एवं प्रोग्रामिंग असिस्टेंट की पाँच सीटें यहाँ पे हैं। तो कुल मिला के एक सौ सात सीटों पर यहाँ पे चयन होना है। और यह जो अप्रेंटिस होगा वो एक वर्ष के लिए होगा। अगर हम उम्र की बात करें तो आपकी उम्र चौदह वर्ष से कम और चौबीस वर्ष से आज ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन इसके साथ ये ओ बी सी के लिए तीन वर्ष, ठीक है, ओ बी सी के लिए तीन वर्ष, एस सी एस टी के लिए पाँच वर्ष तथा पी डब्ल्यू बी डी के लिए दस वर्ष की छूट दी गई है। मतलब ये अगर चौबीस से ज़्यादा उम्र के हैं, ओ बी सी तीन साल ज़्यादा है, एस सी एस टी की पाँच साल और पी डब्ल्यू बी डी दस साल, तो भी फॉर्म भर सकते हैं। तो इनका इतना एज रिलैक्सेशन है। तो बात आती है पैसा कितना मिलेगा, तो आपको प्रति माह, ठीक है, प्रति माह सात हज़ार सात सौ रुपये मिलेंगे यदि आप एक साल की I T I complete किए। ठीक है, यदि आप एक साल की I T I complete किए हैं तो आपको मिलेगा सात हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ। यदि आप दो साल की I T I complete किए हैं तो आपको मिलेगा आठ हज़ार आठ सौ पचपन रुपये पर मंथ। ये होगी पैसे की बात। अब बात आती है कि आगे क्या योग्यताएं हैं। तो योग्यता में सबसे पहली है शैक्षिक योग्यता। तो शैक्षिक योग्यता में ये लिखा गया कि आप जिस ट्रेड से आपको प्रमाण पत्र मिला है I T I का, ठीक है, आप उसी ट्रेड से फॉर्म भर सकते हैं। यदि आपको फिटर से आपने की है I T I तो आप फिटर में ही फॉर्म भर सकते हैं, आप टर्नर या मशीनिस्ट में नहीं जा सकते। ये जनरल सी एक क्वालिफिकेशन है। और प्रशिक्षण का स्थान, आपको प्रशिक्षण देने कहाँ जाना पड़ेगा, तो आपको रावतभाटा राजस्थान, यहीं पे आपका अप्रेंटिस होगा। ठीक है, अगली बात आती है कि प्रशिक्षण के लिए शारीरिक योग्यता, शारीरिक योग्यता कितनी होनी चाहिए, तो आप ये भी देख लीजिए कि जो उम्मीदवार है वह किसी प्रकार से ठीक है, किसी प्रकार से किसी संक्रामक रोग, ठीक है, संक्रामक रोग जैसे जैसे छुआछूत वाले रोग हो गए, ठीक है, या एक दूसरे से में फैलने वाले रोग हैं, उनसे ग्रसित ना हो। दूसरी यहाँ पे लिखा गया कि वो टी बी से ग्रसित ना हो, ठीक है, ये संक्रामक रोग या टी बी से ग्रसित व्यक्ति है तो ये फॉर्म नहीं भर सकता है, ठीक। और उसके साथ ऊंचाई दी गई है कि आपकी ऊंचाई एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर से ज़्यादा होनी चाहिए। आपका जो वेट है पच्चीस किलो चार सौ ग्राम से ज़्यादा होना चाहिए। आपका जो सीना है फुलाने पर तीन दशमलव आठ सेंटीमीटर से अधिक फूलना चाहिए, ठीक, इतना या इससे ज़्यादा फूलना चाहिए। आपकी जो आंखें हैं, ठीक है, उनके पलकों में कोई प्रकार की विकृत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, जिससे कि कोई दुर्घटना हो जाए। तो ये सब जनरल सी बातें हैं, यदि आप चेक कर लीजिएगा, यदि आपका वेट इतना है या आपकी हाइट इससे कम है तो आपको अपना हाइट वाइट थोड़ा बढ़ाने की या वेट थोड़ा बढ़ाने की कोशिश करना होगा। और इसके साथ में क्या है, आगे टिप्पणी दिया गया है कि जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो वहाँ पे आपका क्या होगा, मेडिकल चेकअप भी होगा। और चयन प्रक्रिया जो सिलेक्शन कैसे होगा, कैसे करेंगे, तो यहाँ पे किसी प्रकार का एग्जाम नहीं लिया जाएगा। आप के I T I में जितने अंक आपने प्राप्त किए हैं उसी आधार पे आपका चयन होगा, ठीक है। तो जिनका नंबर अच्छा होगा उनका चयन हो जाएगा, ये सिंपल सी बात है, ठीक है। लेकिन मैं आपसे ये कहूँगा कि आपको फॉर्म ज़रूर भरना चाहिए, क्योंकि फॉर्म भरने के बाद वहाँ पे आप देखेंगे कि बहुत से डॉक्यूमेंट लग रहे हैं, पुलिस वेरिफिकेशन हो रहा है, चरित्र प्रमाण पत्र, आय आय प्रमाण पत्र नहीं, चरित्र प्रमाण पत्र, जात प्रमाण पत्र, ठीक है, और बहुत से प्रमाण पत्र लग रहे हैं। तो बहुत से अच्छे नंबर वाले भी हो सकता है कि फॉर्म ना भरे, और आप अगर फॉर्म भरने भरते हैं तो क्या पता आपका सिलेक्शन हो जाए। तो कम नंबर से आप घबराइएगा नहीं, पैसा एक नहीं लगना है तो आप फॉर्म जरूर भरिएगा, ठीक है। सामान्य शर्तें कुछ इसमें दी गई हैं, आप उसको पढ़ लीजिएगा, मैं इसका जो पी डी एफ है इसको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। और आवेदन कैसे करना है, तो आवेदन करने के कुल तीन स्टेप हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको जाना कहाँ है, सबसे पहले आप जाएंगे कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के वेब पोर्टल पे, मतलब इस साइट पे जाएंगे, ठीक है। इस पे जाने के बाद आप वहाँ पे सबसे पहले अपने आप को पंजीकृत करेंगे। उसके बाद आएंगे आप N P C I A L की साइट पे, यहाँ पे आप अपना फॉर्म भरेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप अपना फॉर्म भरेंगे। फॉर्म भरने के बाद आपको क्या मिलेगा, प्रिंट आउट मिलेगा। उस प्रिंट आउट को आप निकाल लेंगे। प्रिंट आउट निकालने के बाद आप उसके साथ क्या करेंगे, आप कुछ और डॉक्यूमेंट जैसे I T I प्रमाण पत्र और अंक तालिकाएँ, ठीक है, जो I T I का आपका प्रमाण पत्र मिला है और अंक तालिकाएँ अगर सेमेस्टर वाइज है तो सभी सेमेस्टर के, अगर वर्ष वाइज है तो सभी वर्ष के, इनको आपको ले लेना है, ठीक है, इनको ले लेना है, इनकी फोटोकॉपी ले लेनी है। आपका जन्मतिथि प्रमाण पत्र प्रमाण देने के लिए आपको हाई स्कूल का प्रमाण पत्र, जन्म हाई स्कूल का अंक पत्र लगेगा, ठीक है, इसकी फोटोकॉपी ले लेनी है। और उसके बाद क्या करना है आपको, यदि आपने कुछ और किया है तो उसका भी क्या नाम है, आपको प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी ले लेनी चाहिए, ठीक है। आगे यदि आप S C S T O B C हैं, ठीक है, या ई डब्ल्यू एस हैं तो आप उसका भी प्रमाण पत्र की फोटोकॉपी लगानी होगी, ठीक है। संबंधित पुलिस अधिकारी के द्वारा आपको पुलिस सत्यापन प्रमाण पत्र भी लगाना पड़ेगा और चरित्र प्रमाण पत्र भी आपको लगाना पड़ेगा। साथ में आपको शारीरिक असमर्थता प्रमाण पत्र यदि लागू हो, यदि आप दिव्यांग हैं तो आपको दिव्यांग सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा। आधार कार्ड यहाँ पे अनिवार्य है, उसकी भी फोटोकॉपी लगेगी। साथ में आपके चार नवीन फोटो। ये आप इतनी सब चीज़ें इकट्ठा करके उससे जो आपने प्रिंट आउट निकाला है फॉर्म का, उसको साथ में लेकर, इन सबको लेकर क्या करना है आपको, जो ऊपर दिया गया पता है, मानव संसाधन अधिकारी, नाभिकीय प्रशिक्षण केंद्र, रावत भाटा, राजस्थान साइट, ठीक है, site N P C I L डाक अणुशक्ति वाया कोटा, राजस्थान, पिन नंबर बत्तीस तैंतीस जीरो तीन। इस पते पर आपको क्या करना है, इसे स्पीड पोस्ट कर देना है। और स्पीड पोस्ट करने के बाद क्या होगा, ये सत्ताईस नौ दो हज़ार इक्कीस शाम पाँच बजे तक ये पहुंच जाना चाहिए, ठीक है। इसके बाद पहुंचेगा तो वो आपका फॉर्म गिना नहीं जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये हो गया कि आपको फॉर्म भर लेना है, ठीक है, समय रहते। फॉर्म भरने के बाद जितने डॉक्यूमेंट यहाँ पे बताए गए हैं सब कुछ आपको बनवा लेना है। बनवाने के बाद उसको आप सही समय पर आप इस पते पर भेज दें, जिससे कि सत्ताईस सितंबर से पहले ये आपका डॉक्यूमेंट वहाँ पे पहुँच जाए, शाम पाँच बजे से पहले, ठीक है। तो आपसे निवेदन है कि आप फॉर्म ज़रूर भरें, ठीक है, एक पैसा नहीं लगना है। यदि आपको लग रहा है कि मेरा नंबर कम है, क्या पता मेरा ना हो, तो ऐसे बहुत लोग सोच रहे होंगे, तो इसमें नहीं पड़ना, आपको फॉर्म भर देना चाहिए। चालीस पचास रुपये खर्चा होंगे, ठीक है, और हो सकता है आपका सिलेक्शन हो ही जाए, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, और यदि आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आएगी तो आप कमेंट करके बताइएगा और मैं उसके लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगा कैसे कैसे आपको फॉर्म भरना है। तो आज आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।